एक मशहूर कहावत है कि सुंदरता देखने वाले की आंखों में होती है, लेकिन हर जगह खूबसूरती के पैमाने भी अलग अलग होते हैं। वैसे तो किसी लड़की की खूबसूरती उसके शक्ल, शरीर की बनावट और चेहरे पर निर्भर करता है। उन्नीसवीं सदी में तो मोटापे को ही खूबसूरत समझा जाता था, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी राजकुमारी की खूबसूरती के बारे में बताने जा रहे हैं, उसे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दरअसल हम बात कर रहे हैं उन्नीसवीं सदी में iran की राजकुमारी के बारे में, जिनके किस्से आज भी याद किए जाते हैं। आपको जानकर ये हैरानी होगी कि iran की राजकुमारी ताज अल qajar सुल्ताना के सुंदरता के सभी मानकों को तोड़ दिया था। उनके चेहरे पर मूछें और घनी भौहें थीं। इसके साथ ही वो काफी मोटी भी थी। भले ही आपको ये सब जानकर थोड़ा आश्चर्य हो रहा होगा, लेकिन बावजूद इसके भी उन्हें काफी सुंदर माना जाता था। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उस वक्त के ज्यादातर नौजवान इस राजकुमारी की सुंदरता के कायल थे और उनसे शादी करना चाहते थे। हालांकि राजकुमारी qajar ने सबके प्रस्तावों को ठुकरा दिया था। कहा तो यह भी जाता है कि राजकुमारी के इस बात से आहत होकर तेरह नौजवानों ने खुदकुशी कर ली थी। बताया यह भी जाता है कि राजकुमारी ने प्रस्तावों को इसलिए ठुकराया क्योंकि राजकुमारी की शादी पहले ही अमीर हुसैन खान शोजाए सल्तनह से हो चुकी थी। इस शादी से उन्हें दो बेटियां और दो बेटे थे। हालांकि बाद में उनका तलाक हो गया। दावा तो यहां तक किया जाता है कि राजकुमारी के कई अफेयर भी थे। इनमें दो लोग सबसे प्रमुख थे, गुलाम अली खान अजीजी अल सुल्तान और ईरानी कवि आरिफ काजवीनी। कहा यह भी जाता है कि राजकुमारी उस दौर की आधुनिक महिलाओं में से एक थी। वो पश्चिमी सभ्यता से काफी प्रेरित थी और वेस्टर्न कपड़े पहनती थी। राजकुमारी qajar हिजाब उतारने वाली उस दौरान की पहली महिला मानी जाती हैं। Bureau report.